हेलो दोस्तो, स्वागा थे मेरे विलोग वीडियो में, तो दोस्तो मैं आपको आज बताने वाला हूँ, बहुत ही काम की चीज, जो है एलो वेरा, ठीक है, तो एलो वेरा का यूज आपको किस तरह किसे करना है, कौन से बीमारी में करना है, किस टाइम पर करना है, कितनी मात्र इंप्रमेशन में इस वीडियो के दोरन आपको मैं समझा दूंगा तो वीडियो में बने रही है तो ताकि सारा इंप्रमेशन आपको मिल जा सके कई गर में इलोवेरा होता है जिसको उन्हें खुदी पता नहीं रहता है कि उनके पास इतनी बड़ी दवाई है और उसका में अपने स्वास्त को रखने स्वास्त रखने के लिए आपको एलवेरा जिसे महान और सधी को यूज करना चाहिए अब इसका यूज किस तरह किसे करें तो दूस्तों अगर आपको पेट से जूड़ी पेट में अगर कीड़े भी होते हैं या फिर ग्यास ऐसे डिटी कब्ज या फिर खटे ढकारे आपको महसुस होता है तो आप क्या करना कि इसके चिलके को हटा कर दो चार पत्ते तोड़कर इसके काटों को अच्छे से हटा करके साफ करके इसके जैल को निकाल कर उसको अच्छे से कुठ कर उसके जैल को रस बना करके आप एक या दो चमज की सही मातरा में पानी में मिला कर या फिर आप सुसम मतलब की गर्म पानी में मिला कर और एक चमज हनी भी उसमें डाल सेखे तो इसलिए दोस्तों आप इसे खाली प बहतर इन तरीके से आपके पेट में यह काम करेगा और आपको कुछ ही दिनों में मतलब कि क्या पहले दिन से ही आपको फर्क दिखना पता चल जाएगा महसुस होने लगेगा इसलिए बहतर यही होगा कि आप चाय को दो या तिन घंटे बाद पीएंगे अगर आपको आदत ब से जोड़ी समस्या फिर महसुस होने लगेगे जो मैं नहीं चाहता कि आपको यह परिशानी हो दोस्तो जरूरी बात यह है कि एलोवेरा का यूज हर उम्र के बड़े बच्चे बुड़े चाहे वो जवान भी क्यों नहों हर उम्र के लोग इस एलोवेरा का यूज आप पेट से जोड़ी समस्या है अगर आप इसका सेवन करते तो यह सारी बीमारी आपको छू तक नहीं सकती है 100% काम करती है यह एलोवेरा इसलिए दोस्तों आपसे विंती है प्रार्थना है आप एलोवेरा का यूज जरूर करें मार्केट में भी मिलती है पतंजली या फिर कर सकते लेकिन घार का जो बना हुआ औरिजिनल चीज काम करेगा उससे बहतर कुछ होई ही नहीं सकता है आई होप दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगा होगा जानकारी आपको अच्छा लगी होगी ऐसे इंटरिस्टिंग वीडियो पाने के लिए चैनल को है जिससे आप स्वस्त रहेंगे खुस भी रहेंगे ठीक है दोस्तों मिलते नेक्ष्ट वीडियो में इसी के साथ आप स्वस्त रहिए खुस रहिए खुस हाल रहिए हैपी रहिए जय हिंद जय भारत